linkedinads के एक और अमेजिंग वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे text ads बनाना लिंक्डइन पे। दोस्तों text ads कुछ बिजनेसेस के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद और उनसे बहुत ही ज़्यादा एंगेजमेंट भी आती है, कन्वर्जन्स भी आते हैं और इंटरेक्शन भी काफ़ी आता है। तो इसलिए text ads स्पेशली कैसे आप क्रिएट करोगे स्टेप बाय स्टेप इस ट्यूटोरियल में हमने सिखाया है। तो text ads क्या है, कहाँ दिखते हैं, कैसे चला सकते हो, सब कुछ आप सीखोगे इस एक सिंगल वीडियो के अंदर। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल से 50 से ज़्यादा डिजिटल टेक्निकल कोर्सेज में से कुछ भी सीख सकते हो, जो भी आप सीखना चाहो फ्री ऑफ कॉस्ट। और आगे आने वाले टाइम में हम बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेज लेकर आ रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि कुछ मिस ना हो। चलते हैं और सीखते हैं। Digital marketing services, training, consultancy के लिए दिए हुए नंबर पर Call कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं।
linkedinads के इस वीडियो में आज आप सीखेंगे किस तरीके से आप टेक्स्ट ऐड बना सकते हो। दोस्तों ये भी एक फॉर्मेट है लिंक्डइन के अंदर text ads का, जो कि आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। और इसका जो व्यू होता है वो सिर्फ डेस्कटॉप के ऊपर होता है। जैसे कि आप ये देख रहे हो, आ, मेरा लिंक्डइन यहाँ पर ओपन हो रखा है। तो जो भी टेक्स्ट ऐड किसी को भी शो होते हैं वो बेसिकली डेस्कटॉप पे ही शो होंगे और कहीं शो नहीं होते। और टेक्स्ट ऐड से आप बहुत इकोनॉमिकल वे में अपनी ऑडियंस तक पहुँच सकते हो, ठीक है। तो ये एज कंपेयर टू अदर जो ads होते हैं काफ़ी इकोनॉमिकल होते हैं। तो प्रैक्टिकली सीखते हैं कैसे आप ये text ads क्रिएट कर सकते हो स्टेप बाय स्टेप। तो लिंक्डइन अकाउंट में आने के बाद आप एडवर्टाइज पे क्लिक कीजिए। एडवर्टाइज पे आप कैंपेन मैनेजर अकाउंट में आ जाओगे। यहाँ पर आप कोई सा भी अपना एक अकाउंट चूज कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर अपना M F digital demo account use कर लेता हूँ। अब यहाँ पर बनाना है मेरे को text ads. तो दोस्तों text ads बनाने के लिए मेरे पास मल्टीपल कैंपेन ग्रुप्स हैं। तो मैं एक ट्रैफिक ऐड में शुरू कर लेते हैं या ब्रांड अवेयरनेस कर लेते हैं। लाइक मैं ब्रांड अवेयरनेस पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं एक कैंपेन, न्यू कैंपेन बनाता हूँ, ठीक है। मैं ब्रांड अवेयरनेस कैंपेन ग्रुप में गया और यहाँ पर मैं को एक और ब्रांड अवेयरनेस कैंपेन बनाना है, मगर मैं टेक्स्ट ऐड का ऐड फॉर्मेट यूज़ करूँगा। तो मैं कैंपेन ग्रुप में जाऊँगा, क्लिक करूँगा, यहाँ पर मैं चूज कर लूँगा अवेयरनेस का ऑब्जेक्टिव। अब यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर जो फॉर्मेट्स आ रहे हैं कई सारे ads चलाने के, मैं टेक्स्ट ऐड फॉर्मेट चूज करूँगा। तो यहाँ पर क्योंकि ऑब्जेक्टिव ब्रांड अवेयरनेस है तो अब हमको ऑडियंस भी चूज करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जब हम ऑडियंस चूज करते हैं तो सेव्ड ऑडियंस, लिंक्डइन ऑडियंस, ये बने बनाए टेम्पलेट्स होते हैं। सेव्ड क्या है कि जो ऑडियंस हमने प्रीवियस कैंपेन्स में क्रिएट करी थी और जिस ऑडियंस को टारगेट करा था और उसको हमने उस समय सेव कर लिया था। अब होता क्या है, अब हम कोई कैंपेन पहले चलाया हुआ है, उसमें हमने कोई ऑडियंस बहुत मेहनत करके टाइम लगा के सेलेक्ट करी, उसको हमने सेव कर लिया, उस ऑडियंस ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा, तो फिर कभी फ्यूचर में हम जब कोई कैंपेन चलाते हैं तो उसी ऑडियंस को हम यूज कर सकते हैं, तो क्योंकि उससे पहले रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आया था। इसलिए मैं कोई टेम्पलेट अभी यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको ऑडियंस क्रिएट करना सिखाऊंगा, फिर उसको सेव करना भी सिखाऊंगा, ठीक है। और अब आते हैं लिंक्डइन ऑडियंसेस। अब ये क्या होता है दोस्तों, लिंक्डइन ने ना एक प्री डिफाइंड कुछ ऑडियंसेस के टेम्पलेट्स बना लिए हैं और यहाँ पर जाके आप सारे टेम्पलेट्स देख सकते हो। अब यहाँ होता क्या है, देखिए, अगर मान लो आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है, सर्विस है जो मेडिकल डॉक्टर्स को ही आपको टारगेट करना है, तो आप सीधा मेडिकल डॉक्टर्स पे क्लिक करो तो जो भी मेडिकल डॉक्टर्स का डाटा है उस लोकेशन में, जो लोकेशन आप टारगेट करोगे, ये वहां पर उसको शो करेगा। तो यहाँ पर फिर ऑडियंस टारगेटिंग की जरूरत नहीं पड़ती अगर आपको स्पेसिफिक कुछ टारगेट करना है। तो ये तो वो बहुत ईजी तरीके हैं, बट मैं आपको फ्रेश तरीके से ऑडियंस क्रिएट करना सिखाऊंगा और फिर उसको सेव करना भी। तो दोस्तों सबसे पहले ऑडियंसेस के अंदर आता है टारगेट लोकेशन। अब मान लो यहाँ पर इंडिया आ रखा है, अब आपकी जो भी कंट्री आप उसको चूज कर सकते हो। अब इसमें मेरे को इंडिया टारगेट करना है तो, और मान लो मेरे को कुछ एक्सक्लूड करना है कि भाई इंडिया है ना, मगर इंडिया के साथ साथ आ, मैं कुछ पर्टिकुलर लोकेशन है जो टारगेट नहीं करना चाहता हूँ, तो यहाँ एक्सक्लूड लोकेशन कर सकता हूँ। यहाँ मैं यहाँ गया, यहाँ पर मैंने डाला उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा, मैंने उड़ीसा डाला। अब उड़ीसा और ये जो कर्नाटका यहाँ पर आप देख रहे हो, इसका मतलब क्या है कि लोकेशन तो मेरी इंडिया है और वहां से दो स्टेट्स हैं जहां पर मेरी सर्विसेज या प्रोडक्ट नहीं जाता है, तो इसलिए मैंने वहां पर एक्सक्लूड कर लिया, मेरे को ऐड नहीं दिखाना। तो इस तरीके से आप एक कंट्री या स्टेट चूज कर सकते हो और वहां से आप लोकेशंस को एक्सक्लूड कर सकते हो, ध्यान रखिएगा। और मल्टीपल लोकेशंस भी आप यहाँ ऊपर भी टारगेट कर सकते हो। मान लो आपको इंडिया टारगेट नहीं करना तो इंडिया क्रॉस कर दो, यहाँ पर दिल्ली टारगेट कर लो, पंजाब टारगेट कर लो, राजस्थान, मल्टीपल स्टेट्स और सिटीज भी आप सर्च करके टारगेट कर सकते हो। जब आप लोकेशन टारगेट कर लो तो उसके बाद दो ऑप्शंस आते हैं, रीसेंट और परमानेंट लोकेशन और परमानेंट लोकेशन। इसका मतलब क्या है, जो लोकेशन आप टारगेट कर रहे हो उसके अंदर यहाँ पर हमारे पास दो ऑडियंस हैं कि एक जो लोग परमानेंटली उस एरिया में रहते हैं और जो उस एरिया में आए हैं या विजिट कर रहे हैं, दोनों को दिखेगा। एक है जो उसी लोकेशन में रहते हैं उन्हीं को दिखेगा। तो आपके ऊपर है आपको कौन सा चूज करना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप अपने ऑडियंस के हिसाब से लैंग्वेज चूज कर सकते हो।
Who is your target audience, तो यहाँ पर हमने कुछ प्रीवियस कैंपेन्स में ऑडियंस यूज करी थी, बट हम इसको डिलीट करेंगे, हम आपको फ्रेश तरीके से सेलेक्ट करके दिखाएंगे। अब यहाँ पर जब ऑडियंस सेलेक्ट करते हैं तो दो तरीके होते हैं, एक ऑडियंसेस, एक ऑडियंस एट्रीब्यूट्स। जो ऑडियंसेस होता है वो क्या है, वो है कि आप अपनी कोई कस्टम डाटा है आपके पास, उसकी लिस्ट अपलोड कर सकते हो और उनको टारगेट कर सकते हो, ऐड दिखा सकते हो। लुक अलाइक क्या है, जो आपने मैच्ड ऑडियंस बनाई। मैच्ड ऑडियंस क्या होती है, जो हम क्रिएट करते हैं। कैसे मैच्ड ऑडियंस बना सकते हैं वो सब मैंने आपको इस कोर्स में सिखा रखा है। तो आपकी जो ऑडियंस जो कंपनी पेज पे आती है, आपके कोई इवेंट पे आती है, वीडियो पे, वेबसाइट पे, कहीं पर भी आती है, तो वो मैच्ड ऑडियंस होती है। वो अगर आप क्रिएट कर लोगे तो यहाँ पर इकट्ठी होती रहती है और डाटा बनता रहता है। तो इन फ्यूचर क्या होता है कि आप अगर उस ऑडियंस को रीटारगेटिंग करना चाहते हो तो आप मैच्ड ऑडियंस से कर सकते हो। या मान लो आपने वेबसाइट की ऑडियंस को टारगेट करना है, ठीक है, तो यहाँ पर 300 से ज़्यादा का डाटा है, मैं वेबसाइट पे जो भी ऑडियंस है इसको टारगेट करूंगा, मगर उसके साथ साथ मैं चाहता हूँ कि लुक अलाइक में उस ऑडियंस जो मेरी वेबसाइट की ऑडियंस है उस जैसी और भी ऑडियंस को मेरे को टारगेट करना है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं आ, क्योंकि वो डाटा तो मेरे पास कम है, उस जैसी और ऑडियंस लिंक्डइन मेरे लिए टारगेट करे, उसके लिए मैं लुक अलाइक भी ऐड कर सकता हूँ, ठीक, लुक अलाइक पे ऐड चला सकता हूँ। बट ये सारी चीज़ों के हम अलग अलग आपको ads बनाना सिखाएंगे अलग से। अभी हम आपको ऑडियंस एट्रीब्यूट्स का सिखा रहे हैं। ऑडियंस एट्रीब्यूट्स का ऑडियंस एट्रीब्यूट्स का मतलब है कि आप company, demographics, education, job experience, interest, कई तरीकों से आप टारगेटिंग कर सकते हो। अब मान लो मेरे को कंपनी के नाम से कंपनीज के हिसाब से टारगेट करना है, मेरा Digital Marketing Services का बिजनेस है, तो मैं यहाँ पर टारगेटिंग कर सकता हूँ कि मेरे को किस कंपनी कैटेगरी के हिसाब से टारगेट करना है, ठीक है। या उसके अलावा मैं कंपनी के जो कोई कंपनी यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके कनेक्शंस को टारगेट कर सकता हूँ, या उसके फॉलोअर्स, या कंपनी मेरा ऐसा कोई प्रोडक्ट सर्विस है जो कंपनी की ग्रोथ रेट के हिसाब से मेरे को डिसाइड करनी है कंपनी, तो मैं वो टारगेट कर सकता हूँ। फिर company industry industry wise target करना है कि मेरे लिए सबसे पोटेंशियल इंडस्ट्री कौन सी है, उस इंडस्ट्री के लिए मेरा प्रोडक्ट सर्विस बना है तो उस इंडस्ट्री को ही टारगेट करूंगा मैं। इस तरीके से मैं कंपनी के हिसाब से भी कर सकता हूँ। सेम डेमोग्राफिक्स, अगर मेरी टारगेटिंग एज स्पेसिफिक है या जेंडर स्पेसिफिक है तो मैं डेमोग्राफिक्स का चूज करूंगा। एजुकेशन, अगर स्पेसिफिकली मेरे को कोई पर्टिकुलर डिग्री या स्टडी के हिसाब से ऑडियंस टारगेट करना है तो उस हिसाब से टारगेट करूंगा। जॉब एक्सपीरियंस, अब यहाँ पर मान लो जॉब फंक्शंस, जो मेरी डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज हैं वो कौन लेंगे, लाइक बिजनेस डेवलपमेंट के अंदर जो है, ठीक है, जो मार्केटिंग के अंदर हैं क्योंकि वही डिसीजंस लेते हैं, मार्केटिंग, मीडिया कम्युनिकेशंस, सेल्स, या फिर मैं जॉब टाइटल्स के हिसाब से भी चूज कर सकता हूँ। लाइक मैं यहाँ पर डालता हूँ मार्केटिंग हेड, कुछ भी सर्च करूंगा उससे related head market, head of marketing, head of sales, head of communication, head of digital, ऐसे करके बहुत सारे यहाँ पर भी ऑप्शंस आ जाएंगे, लाइक डिजिटल मार्केटिंग डायरेक्टर, ठीक है। अगर उनको रिक्वायरमेंट है डिजिटल मार्केटिंग सर्विस की आउटसोर्स करनी है तो वो लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से मैं बहुत सारी ऑडियंस अपने बिजनेस के हिसाब से चूज कर सकता हूँ और इंटरेस्ट के हिसाब से भी चूज कर सकता हूँ। तो अपनी ऑडियंस बहुत सोच समझ के चूज कीजिएगा। ऑडियंस जो कि अब आप जब बहुत सारी, अब मान लो आप डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखने वाले ऑडियंस को चूज करते हो तो ऑडियंस बहुत ब्रॉड हो गई, मगर वहां पर आप उसको नैरो कर सकते हो कि डिजिटल मार्केटिंग में जो एसईओ वाले हैं उनको मेरे को टारगेट नहीं करना, तो उनको नैरो आप कर सकते हो, उनको कि उनको ना दिखे। तो एक तरीका है, ठीक है, और अपनी स्पेसिफिक करने का ऑडियंस को, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर एनेबल ऑडियंस एक्सपेंशन ये कर लीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है और भी जो हम ऑडियंस टारगेट कर रहे हैं उस जैसी और ऑडियंस को हमारा ऐड दिखता है, तो इससे हमारे को और रेलिवेंट ऑडियंस तक पहुंचने का मौका मिलता है। रीसेट का ऑप्शन इसलिए कि अगर ऊपर वाली ऑडियंस आपको नहीं सही लग रही, दोबारा रीसेट करना है तो रीसेट कर सकते हो। व्यू ऑडियंस समरी, जब आप मेहनत करके ऑडियंस क्रिएट कर लो, टारगेट टारगेटिंग ऑडियंस, तो उसके बारे रिव्यू कर लो। रिव्यू करने के बाद जैसे मैंने बोला था सेव जरूर कर लेना, ताकि फ्यूचर में अगर मान लो ये ऐड बहुत अच्छा परफॉर्म करता है और कुछ टाइम के बाद आपको दोबारा ऐड रन करना है तो इसी ऑडियंस को आप टारगेट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम डालेंगे लाइक नेम दिस ऑडियंस, तो नेम दिस ऑडियंस में मैं अभी नाम दे देता हूँ M F ads new audience one, ठीक है। ये मैंने एक नाम दे दिया है ताकि मेरे को आगे के लिए याद रहे। जो आपको नाम देना आप अपने हिसाब से नाम दे सकते हो। यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन में पॉइंटर भी लिख सकते हो रिमाइंडर के लिए कि याद आ जाए, अच्छा इस चीज़ के लिए करा था। सेव कर दो। अब जब भी आपने सेव कर दिया तो देखो सेव्ड ऑडियंस के अंदर ऊपर हमारी ऑडियंस बन गई। अब कोई और कैंपेन चलाऊंगा वहां पर ऑडियंस यूज करनी है तो कर सकता हूँ। जो भी सेटिंग्स कर रहा हूँ सेटिंग्स के हिसाब से यहाँ पर टारगेट ऑडियंस और ये डाटा यहाँ पर आता जा रहा है। अब दोस्तों ये हमने कर लिया। इसके बाद हम अपना एड फॉर्मेट चूज करते हैं। तो अब क्योंकि ये text ads है, text ads हम बनाना सिखा रहे हैं, तो मैं टेक्स्ट एड फॉर्मेट ही चूज करूंगा। और यहाँ पर हम प्लेसमेंट्स, ये जो आप देख रहे हो प्लेसमेंट्स, तो लिंक्डइन पे तो ऐड दिखेगा दिखेगा, साथ में लिंक्डइन ऑडियंस नेटवर्क पे भी ऐड दिखेगा, क्योंकि इससे रीच ज़्यादा मिलेगी और आपको रिस्पॉन्स, और ये बाय डिफॉल्ट है, यहाँ पर आप ऑडियंस नेटवर्क को हटा नहीं सकते हो। यहाँ पर डेली बजट, बजट दो तरीके से है, डेली बजट लगा लो या life time budget. Life time budget क्या समझा देता हूँ। अब मान लो एक पर्टिकुलर कैंपेन आपको पंद्रह दिन ही चलाना है या एक महीने ही चलाना है या तीन ही महीने चलाना है, आपने क्या करा अपने बजट के हिसाब से टोटल बजट डाल दिया, जो टोटल में चालीस हजार, पचास हजार, एक लाख जो लगाना चाहता हूँ यहाँ आपने डाल दिया।
और यहाँ पर आप अपनी डेट सेट कर दो जी, पंद्रह दिन है, एक महीना, दो महीने, कितना है, वो आपने सेट कर दी। तो आपका जो टोटल बजट है वो डिवाइड हो जाएगा नंबर ऑफ डेज में जो आपने सेलेक्ट करें। अब फिर आपका कैंपेन जब चलना शुरू हो जाएगा वो टाइम के संग अपने आप ऑप्टिमाइज भी होता रहेगा और आप टाइम टू टाइम खुद भी उसमें चेंजेस वगैरह कर सकते हो, अगर रिस्पॉन्स कम आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है, ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो। और जैसे ही ये बजट एग्जॉस्ट होगा, ये डेज आपके कंप्लीट होंगे, ये कैंपेन हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। इसको लाइफ टाइम बजट कहते हैं। बट एज अ बिगनर मैं आपको सलाह दूंगा कि आप as a beginner daily budget पे ही काम करो, ठीक है। अब मान लो यहाँ पर हम डेली बजट दो हज़ार रुपये कर देते हैं, दो हज़ार रुपये हमने बजट कर दिया। अब ये जो आपका डेली बजट है तो स्टार्ट डेट या एंड डेट सेट करनी है, या आप चाहते हो कि रन कैंपेन कॉन्टिन्यूसली। इसका मतलब क्या है कि कैंपेन जैसे एक्टिव हो वो रन होना स्टार्ट हो जाए, बाद में आप अपने हिसाब से पॉज कर दो जब भी आपको करना है। तो यहाँ पर बिडिंग गोल ऑप्टिमाइजेशन जो है, यहाँ पर जो बिडिंग जो ऑप्टिमाइजेशन गोल है वो इंप्रेशंस है, because text ads है ना, तो इसका बाय डिफॉल्ट इंप्रेशंस ही रहता है, डेस्कटॉप के ऊपर ही ऐड चलता है। बिडिंग स्ट्रेटजी जो है, यहाँ पर मैनुअल बिडिंग, यहाँ पर आप पर थाउजेंड इंप्रेशंस क्या देना चाहते हो, तो यहाँ पर thirty five to forty five rupees per thousand impressions है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये one of the economical ads हैं, सबसे इकोनॉमिकल ads में से एक हैं ये, ठीक है। तो अपनी अवेयरनेस के लिए, रीच के लिए, ठीक है, किसी चीज़ को हाईलाइट करना है, इन सब चीज़ों के लिए आप text ads चला सकते हो, बहुत इकोनॉमिकल कॉस्ट में लिंक्डइन पे अपनी प्रेजेंस बना सकते हो। तो ये हो गया। यहाँ पर आप अपने हिसाब से ऊपर नीचे भी कर सकते हो बिड को। और यहाँ पर दोस्तों conversion tracking, conversion tracking multiple हो सकती है, आप मल्टीपल कन्वर्जन सेटअप कर सकते हो, लीड जनरेशन का या पेज व्यू का, जो भी आपको करना है। और वो कैसे करना है उसके लिए कैसे आप इनसाइट टैग इंस्टॉल करोगे, मतलब पिक्सल इंस्टॉल करोगे, कैसे आप कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप करोगे, सब चीज़ें हमने इस कोर्स के अंदर सिखा रखी हैं। उम्मीद करता हूँ आपने वो सीखी होंगी। तो ये सब ज़रूरी है, ट्रैकिंग करोगे तो आपके ads की आप परफॉर्मेंस जज कर पाओगे, इसको रीमार्केटिंग रीटारगेटिंग में यूज़ कर पाओगे। अब दोस्तों नेक्स्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब ये हमने जैसे कर लिया, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, हम ऐड बनाएंगे। क्रिएट न्यू ऐड पे गए। अब यहाँ पर देखो टेक्स्ट ऐड ना इस तरीके से शो होता है। यहाँ पर हमारा ये हमारा ऐड है, ये जो आप देख रहे हो। अब यहाँ पर हमें क्रिएटिव ऐड करना पड़ेगा जो हंड्रेड बाय हंड्रेड पिक्सल्स का होना चाहिए और टू एम बी से नीचे की फाइल होनी चाहिए। तो अभी मेरे पास हंड्रेड बाय हंड्रेड एम बी तो नहीं है, one one six one one six का एक मेरे पास लोगो पड़ा हुआ है, उसको मैं अभी कर लेता हूँ। यहाँ पर जनरली तो लोगो ही लगता है, आपके ब्रांड का आइकन लगता है। तो ये हमारा देखो लोगो आ गया। अब ऐड हेडलाइन, ठीक है। अब हेडलाइन में आपको क्या करना है, लाइक मैं यहाँ पर अभी डमी के लिए टेक्स्ट लिख रहा हूँ, जो भी आपको टेक्स्ट लिखना है आप यहाँ पर लिखोगे बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, ये मैंने अच्छा मार्केटिंग बेस्ट डिजिटल, तो यहाँ पर बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी या फिर एजेंसी नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पर डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी कर देता हूँ बिकॉज यहाँ पर करेक्टर की लिमिट होती है, आप अप टू सेवेंटी फाइव करेक्टर तक ही कर सकते हो। और उसके नीचे आपको ऐड डिस्क्रिप्शन करना है। देखो जैसे मैं कर रहा हूँ यहाँ पर लोगो आ गया, यहाँ पर मेरा हेडलाइन आ गई। अब ad description get fifty percent discount, ठीक है, ऑफर। तो यहाँ पर आ, मैंने एक डिस्काउंट का भी digital marketing agency fifty percent discount offer चल रहा है। ये मैंने अभी डमी के लिए लिख दिया, आपको जो लिखना है वो आप अपने हिसाब से लिखोगे। अब यहाँ पर दोस्तों क्या है कि दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पर कोई क्लिक करे वो आपकी वेबसाइट के ऊपर जाए या आपके लिंक्डइन के कंपनी पेज पे आए। तो ये आपको डिसाइड करना है। अगर कंपनी पेज है तो कंपनी पेज तो अटैच होगा ही, क्योंकि एड अकाउंट में कंपनी पेज अटैच करना पड़ता है तो आपका शो हो जाएगा। मल्टीपल पेजेस है तो आपके अटैच हैं तो उसमें से जिसमें भी आपको लेकर आना है आप उधर सेलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर योर वेबसाइट अगर आप करोगे तो फिर आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे आपको यूआरएल डालना पड़ेगा। इस तरीके से हो गया। अब हम सेव ऐड करेंगे। जैसे हम यहाँ पर सेव ऐड करेंगे मेरा ऐड देखो बन चुका है। इसको जैसे नेक्स्ट करूंगा, यहाँ पर रिव्यू करूंगा और लॉन्च कर दूंगा, पूरा रिव्यू करूंगा, क्या डाला क्या करा, सारा का सारा सब कुछ चेक कर लो, कुछ गलती तो नहीं हुई। फिर लॉन्च कैंपेन करो। जैसे लॉन्च कैंपेन करूंगा तो यहाँ पर आप लॉन्च कैंपेन करोगे तो आप अपने कैंपेन ग्रुप में आ जाओगे। कैंपेन ग्रुप में आप देखो ब्रांड अवेयरनेस कैंपेन ग्रुप था, उधर जो मैंने ऐड चलाया था ये चलाया था ब्रांड अवेयरनेस वाला, ठीक है, जो क्योंकि आज चार मई है, ठीक है। तो यहाँ मैंने क्लिक करा, अब यहाँ पर ये देखो मेरा ऐड आप देख सकते हो कैंपेन के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से अब जैसे ही मेरा ऐड चलना शुरू हो जाएगा तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कितने क्लिक्स, कितने इंप्रेशंस, क्या आ रहा है, सारा डाटा मैं देख सकता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपना टेक्स्ट ads चला सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। Thank you.
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में बताइए, अपनी क्यूरीज भी आप लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी हम वीडियोस या कोर्सेज लेकर आएंगे। दोस्तों अगर आप Digital Marketing Services या डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग हमसे लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पर Call कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कुछ यूजफुल प्रोडक्ट सर्विसेज के लिंक दिए हैं, आप उनको भी यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं और सीखते हैं।